एपिसोड 4063। इस समारोह ने शक्ति का परीक्षण किया और एक ईश्वर आत्मा रक्त नाड़ी के स्तर को निर्धारित किया। वीर को परीक्षण का कारण समझ में नहीं आया, लेकिन ऐसा करने का तरीका काफी सरल था। उसे बस आभासी समुदाय में एक कुर्सी पर बैठने की जरूरत थी। फिर, एक गोलाकार कमरा घूमना शुरू कर देगा। यह तेजी से और तेजी से घूमेगा। कताई दीवारों पर कुछ शब्द दिखाई देंगे। परीक्षक को शब्दों को याद रखना आवश्यक था। जितने अधिक शब्द उन्होंने याद किए, ईश्वर आत्मा रक्त नाड़ी उतनी ही शक्तिशाली थी। बिना गॉड स्पिरिट ब्लड पल्स वाले इंसान भी टेस्ट लेने में सक्षम थे। जब कमरा घूमने लगा तो वे शब्द नहीं देख पा रहे थे। वीर उत्सुक था। यह एक आभासी परीक्षा थी, इसलिए वह इसे आजमाने से कुछ नहीं खोते थे। इस प्रकार उन्होंने वर्चुअल टेस्ट शुरू किया। वह वर्चुअल रूम में कुर्सी पर बैठ गए। वीर के बैठने के बाद कुर्सी हवा में मंडराने लगी। गुंबद जैसा कमरा घूमने लगा। कताई शुरू करने से पहले वीर ने दीवारों पर अब शब्द देखे। जब कमरा तेजी से घूमने लगा तो वह दीवारों पर पाठ को असहज रूप से झिलमिलाता हुआ देख पा रहा था। पाठ उसी पांडुलिपि में लिखा गया था जिस ब्रह्मांड की भाषा से वह आया था। वीर ने शब्दों को पहचान लिया, इसलिए वो उन सभी को याद करने में सक्षम था। जैसे जैसे कमरा तेजी से और तेजी से घूमता रहा, अधिक से अधिक पाठ दिखाई देने लगे। वीर की इसके प्रति कोई भावना नहीं थी। वह उन सभी को आसानी से याद कर लेता था। सामग्री में पाठ थोड़ा अजीब है। वीर ने कुछ देर उन्हें देखा। उन्होंने नोट किया कि यह एक जीनो कला की तरह था, लेकिन वह जीनो कला दूसरे ब्रह्मांड की जीनो कला से अलग थी। ऐसा नहीं लगता था कि इंसान कुछ सीख सकता है। वीर उसे याद रखने और उसका अध्ययन करने की कोशिश करता रहा। उन्होंने सोचा कि इसे जीनो आर्ट नहीं कहा जाना चाहिए था। यह एक गॉड स्पिरिट आर्ट की तरह था। सिर्फ गॉड स्पिरिट ब्लड पल्स वाले लोग ही उस हुनर सीख पाए थे। जब वीर ने गॉड स्पिरिट कला पर शोध किया और उसे याद करने की कोशिश की, तो एक बूढ़ा व्यक्ति बिग किन किंगडम की राजधानी के गॉड ब्लड डिपार्टमेंट के अंदर एक मशीन के अंदर एक टैबलेट को देख रहा था।
भगवान रक्त विभाग बिग किन किंगडम के लिए एक नया विभाग था। यह रिकॉर्ड करने के लिए था कि राज्य में कितने गॉड स्पिरिट ब्लड पल्स रहते थे और उनके पास क्या स्तर थे। इससे पहले, उन्हें एक राष्ट्रीय जनगणना करनी होती थी, जिसमें बहुत अधिक जनशक्ति और संसाधनों की आवश्यकता होती थी। जब से virtual god spirit blood pulse test system बनाया गया था, तब से गॉड ब्लड डिपार्टमेंट का वर्कलोड काफी कम हो गया था। उन्हें केवल डेटा एकत्र करना था, जिसे बाद में सीधे भगवान रक्त विभाग को भेज दिया गया। अब, कुछ बहुत ही महत्वपूर्ण कर्मियों के अलावा, भगवान रक्त विभाग के अधिकांश लोगों को तकनीकी प्रगति के कारण बंद कर दिया गया था। पूरे भगवान रक्त विभाग में केवल तीस कर्मचारी शामिल थे। एक अध्यक्ष और तीन प्रबंधक थे। Virtual god spirit blood pulse test system का प्रभारी प्रबंधकों में से एक था। उसका नाम मा गुओ चेंग था। अब तक उसकी रात कुछ खास नहीं रही थी। उसने एक कप चाय बनाई और एक कुर्सी पर बैठकर समाचार पढ़ने लगा। अचानक, सर्वर के डेटा ने कुछ असामान्य दिखाया, जिसने मा गुओ चेंग को आश्चर्यचकित कर दिया। सर्वर तीन हज़ार साल पहले बनाया गया था। सिस्टम पूरे समय ठीक काम कर रहा था। कभी कोई त्रुटि नहीं हुई थी। ऐसा नहीं था कि सिस्टम अविनाशी था। सर्वर को हमेशा नए हार्डवेयर के साथ नवीनीकृत किया गया था और हमेशा ठीक स्थिति में रखा गया था। यहाँ तक अगर कोई समस्या थी, तो स्वैप आउट करने के लिए बैकअप हार्डवेयर था। यदि डेटा में कोई समस्या थी, तो कंप्यूटर बैकअप हार्डवेयर में बदल गया। अब समस्या जस की तस थी। असामान्य डेटा ने सायरन को आवाज़ दी और उन्हें दबाने के लिए कुछ भी नहीं किया जा सका। ऐसा पहले कभी नहीं हुआ था। माँ गुओ चेंग हैरान रह गई। उन्होंने मेंटेनेंस रूम दिखाने के लिए जल्दी से कैमरा फ़ीड खोला। जब वो देख रहा था, मा गुओ चेंग और भी ज़्यादा हैरान था। पूरे virtual god spirit blood pulse test system के हृदय की अदला बदली की जा सकती थी, लेकिन एक चीज़ थी जो नहीं हो सकी। Virtual god spirit blood pulse test system का मूल एक गॉड स्पिरिट टैबलेट था।
हर राज्य में एक आभासी ईश्वर आत्मा रक्त दाल परीक्षण प्रणाली थी, लेकिन परीक्षण करने का तरीका अलग था। बिग किन किंगडम के परीक्षण गॉड स्पिरिट टैबलेट पर निर्भर थे। किंवदंतियों में बिग किन किंगडम की स्थापना के समय गॉड स्पिरिट टैबलेट्स थे। वे किंग किन्स की पहली पीढ़ी से थे। टैबलेट अजीब था। कई पीढ़ियों के शोध के बाद, कोई भी यह पता लगाने में सक्षम नहीं था कि गॉड स्पिरिट टैबलेट वास्तव में क्या करता है और इसका क्या उपयोग किया जा सकता है। आखिरकार, एक चतुर शोधकर्ता ने गॉड स्पिरिट टैबलेट को वर्चुअल सिस्टम के साथ जोड़ दिया। उन्होंने देखा कि वर्चुअल इंटरनेट पर गॉड स्पिरिट टैबलेट का इस्तेमाल किया जा सकता है और इसे शब्दों को दिखाने के लिए बनाया जा सकता है। कई वर्षों के शोध के बाद, यह virtual god spirit blood pulse test system 3000 साल पहले बनाया गया था। अन्य राज्यों के परीक्षण विधियों की तुलना में, बिग किन किंगडम की परीक्षण सटीकता बहुत अधिक थी। कई गलतियां कभी नहीं हुई। मा गुओ चेंग कुछ दशकों से गॉड ब्लड डिपार्टमेंट में थे, और ऐसा पहले कभी नहीं हुआ था। उन्होंने देखा कि गॉड स्पिरिट टैबलेट, जो सिस्टम में स्लॉट किया गया था, चमकने लगा। टैबलेट पर टेक्स्ट अजीब तरह से चमकने लगा। इससे पूरा कमरा जगमगा उठा। गॉड स्पिरिट टैबलेट गर्म स्टील की तरह था। यह अर्ध पारदर्शी हो गया था। क्या हो रहा है? मा गुओ चेंग ने सोचा कि यह बुरा था। उन्होंने मेंटेनेंस वर्कर्स को फोन करने के लिए जल्दी से फोन उठाया। वह चाहता था कि वे उस कमरे के अंदर जाकर उपकरणों की जांच करें कि क्या उपकरण के किसी एक टुकड़े में कुछ गड़बड़ है। मा गुओ चेंग को जल्द ही पता चला कि फोन में कोई सिग्नल नहीं था। सारी मशीनें खराब होने लगी थीं। उनमें से कुछ तल रहे थे और सफेद धुआं पैदा कर रहे थे।